Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Windows 7 में आप Audio Driver Kaise connect करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो फर्स्ट आपको स्टार्ट पे राइट क्लिक करना है, then आपको क्लिक करना होगा डिवाइस मैनेजर पे। ओके, यहाँ पे आने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन मिलता है ऑडियो इनपुट्स आउटपुट्स, ठीक है, जैसे कि हमारा टॉपिक भी था, ठीक है, Audio Driver को सेटअप करना है। तो यहाँ पे सिंपल हम इस पे लेफ्ट का जो एरो रहता है हम इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। आ, तो यहाँ पे आपको जो भी Driver चाहिए, लाइक अगर हम स्पीकर्स की बात करें, स्पीकर्स हमारा चल रहा है रियलटेक are में, ठीक है। तो अगर हमें ये Driver को ऐड करना है यहाँ पे, ठीक है, कनेक्ट करना है, तो सिंपल हम क्या करेंगे, अगर ये हो सकता है इसमें आपको कोई प्रॉब्लम हो या फिर कुछ चेंजेस करना हो, तो आप simple scan for hardware changes पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो ये चेंज हो जाएगा। और अगर आप इसको अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट Driver पे क्लिक करिए, सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स पे हम क्लिक करेंगे, the best drivers for your device are already installed, ठीक है। या फिर अगर आपको ये Driver ना मिले तो हमें क्या करना होगा कि हमें एक बार अपने पीसी को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपको डिवाइस मैनेजर में ही आना है, then आपको एक्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस या फिर ऐड लेजेंसी हार्डवेयर, ठीक है। Welcome to the hardware wizard आपको ऑप्शन मिलेगा, नेक्स्ट पे हम क्लिक करेंगे एंड uh, आप यहाँ पे काफ़ी कुछ जो अपने ड्राइवर्स रहते हैं वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, बट जो ऑलरेडी आपका डिलीट हो चुके हैं या फिर रिमूव हो चुकी है तो उसके लिए आपको क्या करना है, स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंजेस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस तरीके से आपको सेटअप कर देना है। Then आप इस तरीके से Driver कनेक्ट कर सकते, Audio Driver कनेक्ट कर सकते हैं आप लोग अपने Windows 7 पे। ओके, अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें WhatsApp कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.